Hi dear students, welcome to Student Point Academy. Students, आज हम आपके fourth standard book Shiv Chhatrapati EVS part two में से lesson number second work of Sant पढ़ने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सो स्टूडेंट्स, इसके पहले लेसन नंबर वन हमने अपलोड कर दिया है, आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। ओके, चैनल को सर्च कीजिए, चैनल में प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में आपको प्लेलिस्ट मिलेगी शिव छत्रपति ईवीएस पार्ट टू की, उसमें आपको सभी वीडियोस मिलते जाएंगे, मतलब जितने भी वीडियो अपलोड हो गए वो उसी प्लेलिस्ट में चलेंगे। सब्जेक्ट वाइज प्लेलिस्ट बनी हुई है आपके लिए। ओके, सो स्टूडेंट्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या फिर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब our channel और बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि हमारे वीडियो के सारे अपडेट और नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो आइए स्टार्ट करते हैं lesson number two, work of Sant. So students, in the chapter first we have learn about the introduction of Shivaji Maharaj. Okay, and also we learn that Shivaji Maharaj, uh, inspire from the sant to do a great work or a good work for a people. Shivaji Maharaj जो संत थे, संतों से इंस्पायर हुए थे और उनसे ही इंस्पायर होके वे अच्छा काम करते थे। ये हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था। फिर हमने पढ़ा था कि शिवाजी महाराज संतों से इतने इंस्पायर क्यों हुए, ये जानने के लिए हमें संतों के बारे में पढ़ना होगा। और इसलिए हम लेसन नंबर सेकंड में संतों के कार्य, वर्क ऑफ संत, मतलब जो महात्मा, जो संत हुए हैं हमारे महाराष्ट्र में, ओके, उनके हम कार्यों के बारे में, उनके वर्क के बारे में पढ़ने वाले। So let's start. The tradition of sant that begin in Maharashtra with Shri Chakradhar, Sant Namdev, Sant Dnyaneshwar, Sant Chokha Meda. Okay, Chokha Mela नहीं पढ़ना इसे, Chokha Meda. Okay, was continue by sant coming from various strata of society. जो संतों की जो शुरुआत हुई वो कहाँ से हुई? सबसे पहले संत आए श्री चक्रधर स्वामी, उसके बाद आए संत नामदेव, फिर आए संत ज्ञानेश्वर। इसे हम क्या पढ़ेंगे? ज्ञानेश्वर। स्पेलिंग शुरू हो रही है डी से, पर इसे हम पढ़ेंगे ज्ञानेश्वर, संत ज्ञानेश्वर, संत चोखा मेड़ा। ओके, वॉज कंटिन्यू, इनके साथ साथ और संत आए। ओके, सो sant coming from various strata of society, society के अलग अलग स्ट्राटा से, अलग अलग स्तर से या अलग अलग वर्गों से। ओके, सोसाइटी के अलग अलग वर्गों से, अलग अलग स्ट्राटा से, अलग अलग लेवल से, अलग अलग स्तर से संत आते गए। In this group of sant are included Sant Goroba, Sant Sawata, Sant Narhari, Sant Eknath, Sant Sheikh Mohammad, Sant Tukaram, Sant Niloba. Okay, इतने सारे संत आते गए। ये सब संत के नाम हैं। ये सब इतने सारे संत आते गए हमारे महाराष्ट्र में। ये तो मेल संत थे। ओके, इसके साथ साथ कुछ फीमेल संत भी आए। सिमिलरली संत जनाबाई, संत सोयराबाई, संत निर्मलाबाई, संत मुक्ताबाई, संत संत कान्होपत्रा एंड संत बैनाबाई शिरुकर। ओके, इतने सारे संत आकर चले गए। ओके, अब इन संतों के बारे में हम पढ़ने वाले, इसमें से हम ये जो संत है, ये सब संतों के बारे में हमने देखा है, ये सब संत के नाम है, पर हम इनमें से ही कुछ मेन संत के बारे में ही पढ़ने वाले हैं। सो, आइए पढ़ते हैं संत के, संत के बारे में। Okay, so they taught people various virtues like compensation. So students, ये जो संत थे, ये सारे संत क्या सोचते थे ये बता रहे हैं। They thought, they thought मतलब वे, वे सोचते थे। कौन सोचते थे? संत सोचते थे। They taught people various virtues like compensation, non violence, charity, service, equality and brotherhood. मतलब जो संत थे वो लोगों के बारे में क्या सोचते थे कि जो लोग हैं हमारे समाज में उनमें अच्छे गुण आने चाहिए, वे उनमें कंपनसेशन होना चाहिए, मतलब उनमें दया की भावना होनी चाहिए। ओके, एक दूसरे पर दया करना। नॉन वायलेंस मतलब अन्याय नहीं होना चाहिए। ओके, लोगों पर अन्याय नहीं होना चाहिए, लोगों ने एक दूसरे से अन्याय नहीं करना चाहिए, ये लोगों के बारे में सोचते थे। या फिर अहिंसा, नॉन वायलेंस को हम अहिंसा कह सकते हैं, अहिंसा नहीं करना चाहिए। अहिंसा करना मतलब एक दूसरे पर जाप्ती दिखाना, एक दूसरे को मारना पीटना। ओके, तो ये जो संत थे वो क्या करते थे कि लोग गुणी बने, वो चाहते थे कि लोग गुणी बने, लोगों में दया की भावना हो, लोगों में अहिंसा की भावना हो, मतलब वायलेंस ना हो। वायलेंस का मतलब होता है हिंसा, हिंसा करना मतलब लोगों के साथ बुरा व्यवहार करना, और अहिंसा मतलब होता है अच्छा बर्ताव करना, हिंसा नहीं करना। तो लोगों में अहिंसा नहीं मतलब हिंसा नहीं होना चाहिए, अहिंसा होना चाहिए। चैरिटी मतलब होता है दान पुण्य, दान पुण्य, लोगों में दान पुण्य की भावना होनी चाहिए, मतलब एक दूसरे की मदद करे, एक दूसरे की हेल्प करे। सर्विस, एक दूसरे की मदद करना चाहिए। इक्वालिटी मतलब लोगों में समानता की भावना होना चाहिए, ये छोटा वो बड़ा, मैं गरीब वो अमीर, ये भावना नहीं होनी चाहिए। सब इंसान हैं, सब एक जैसे इंसान हैं, मेरे भी दो हाथ हैं, आपके भी दो हाथ हैं, मेरे भी दो पैर हैं, आपके भी दो पैर हैं, मुझे भी दो आंखें हैं, आपको भी दो आंखें हैं, मुझे भी एक नाक है, आपको भी एक मुंह, मुझे भी ये दो कान, आपको भी है, मुझे भी है, हम सब इंसान एक जैसे हैं।
ओके, फिर असमानता कहां पर हुई? इसलिए संतों ने कहा कि हमें कोई असमानता नहीं है, हम सब एक जैसे इक्वल है, बस कोई पैसे से बड़ा है, कोई पैसे से कम है। इसका मतलब ये थोड़ी हो गया कि वो इंसान नहीं है। जो गरीब है वो इंसान नहीं है और जो अमीर है वो इंसान है, तो क्या गरीब जानवर हो गए? ऐसा नहीं ना, हम सभी इंसान हैं, हम सभी में खुशी, दुख, भावना, प्रेरणा, ओके, हम सब खुश रह सकते हैं, हम सब रो सकते हैं, हम सब में, हम सब दुखी भी हो सकते हैं। मतलब जो आ, विचार जो एक अमीर आदमी के होते हैं वही गरीब आदमी के होते हैं, जो बड़ा व्यक्ति सोचता है वही छोटा व्यक्ति सोचता है, फिर बड़ा छोटा रहा कहाँ, सब एक जैसे ही है। तो संतों ने यही हमें सिखाया कि लोगों में इक्वालिटी मतलब समानता की भावना होनी चाहिए, ब्रदरहुड की भावना मतलब बंधुता या भाईचारे की भावना होनी चाहिए। इक्वालिटी मतलब होता है समानता। इन सबके मीनिंग लिखते चलिए। ब्रदरहुड यानी होता है भाईचारा। Okay, so no one is inferior, no one is superior. इसका मतलब कि संत हमें ये बता देते कि कोई इंफेरियर नहीं है, कोई सुपेरियर नहीं है, कोई छोटा नहीं है, कोई बड़ा नहीं है, सब एक जैसे हैं। सबको भगवान ने एक जैसी बुद्धि दी है, सब एक जैसे हैं। अगर उंगली कटेंगी तो हमारा, आपका भी खून लाल कलर का ही निकलेगा, मेरा भी खून लाल कलर का ही निकलेगा। तो भगवान ने हम सबको एक जैसा बनाया है, तो लोगों में भेदभाव करने वाले हम कौन होते हैं, ये हमें संतों ने सिखाया। सो ऑल आर इक्वल, तो संतों ने कहा कि सब लोग एक जैसे हैं। Such was the sentiment that was created by Sant in the mind of people. और ये जो सेंटिमेंट है, ये जो भाव है, ये भावना संतों ने लोगों के मन में तैयार की और उन्हें समझाया कि हम सब एक जैसे हैं, कोई भेदभाव नहीं है। इसको किसी को बड़ा भला बुरा बोलना, किसी को कुछ कहना, ये सब गलत है। सब मिलके रहो, भाईचारे से रहो, ओके, कोई जाति भेद नहीं, कोई भेदभाव नहीं, सब हम एक जैसे हैं। We all are Indians, हमें सबको एक जैसा ही रहना है। So similarly Samarth Ramdas also rendered in his work in Maharashtra. तो इन सब कामों में समर्थ रामदास भी बहुत अच्छा काम उन्होंने महाराष्ट्र में किया है। तो सबसे पहले हम जानेंगे श्री चक्रधर स्वामी के बारे में। आइए पहले संत के बारे में हम पढ़ते हैं, महाराज श्री चक्रधर स्वामी। सो श्री चक्रधर स्वामी, श्री चक्रधर श्री Chakradhar Swami was originally a prince from Gujarat. देखिए ये स्वामी, इनके सामने स्वामी लगा गया है, पर श्री चक्रधर स्वामी कौन थे? राजकुमार थे। प्रिंस यानी क्या होता है? राजा का बेटा। राजा का बेटा मतलब राजा ही तो होगा। तो वो एक राजकुमार थे गुजरात से। He become an S.
He become an ascetic. वो क्या बने? एक एसेटिक बने। ओके, एसेटिक, एसेटिक का मतलब होता है योगी या संन्यासी। इसे हम क्या लिख सकते हैं? संन्यासी। वो एक संन्यासी बने। संन्यासी का मतलब होता है सुख सुविधा सब कुछ छोड़ देना। देखिए जो प्रिंस होता है राजकुमार, वो अगर सोचिए आप अगर राजकुमार होते तो आपके पास गाड़ी, बंगला, कार सब कुछ होता, आपकी जिंदगी बहुत ऐशो आराम की होती है ना। तो ऐसी ही जिंदगी किसकी थी? स्वामी समर्थ जी की थी। और उन्होंने अपनी अच्छी जिंदगी छोड़कर उन्होंने संन्यास ले लिया, वो योगी बन गए, वो तपस्वी बन गए। And come over to Maharashtra, और फिर वो महाराष्ट्र में आए। He move all over Maharashtra preaching equality. वो सब, वो पूरे महाराष्ट्र भर घूमे और लोगों को वो समानता के उपदेश देते थे। उपदेश, प्रीचिंग का मतलब होता है उपदेश, मतलब अच्छी बातें बताना। उपदेश देना मतलब होता है अच्छी बातें बताना। तो वो कौन सी अच्छी बातें बताते थे? इक्वालिटी मतलब समानता की। समानता मतलब उनका मानना था कि सब लोग एक जैसे, सब इंसान एक जैसे, सबको एक जैसा समझिए, भेदभाव मत कीजिए। उसके बाद he did not believe in any discrimination based on gender और कास्ट। और वो डिस्क्रिमिनेशन मतलब होता है भेदभाव, डिस्क्रिमिनेशन मतलब होता है भेदभाव। ओके, तो जो चक्रधर स्वामी थे, चक्रधर स्वामी वो किसी भी भेदभाव को नहीं मानते थे। वो मानते थे कि ना कोई जेंडर में भेदभाव है, ना कास्ट में भेदभाव है। स्त्री पुरुष में उन्हें कोई भेदभाव नहीं समझ में आता था। वो सब मानते थे कि man and woman are equal, दोनों एक जैसे हैं, दोनों इक्वल है, दोनों मिलकर अपने घर को, अपने संसार को संभाल सकते हैं, उनमें कोई भेदभाव नहीं है। और वो कास्टिज्म भी नहीं मानते थे, मतलब मैं ऊंची कास्ट का, तू छोटे कास्ट का, मैं बड़ा कास्ट का, वो नीचे कास्ट का, ओके, मैं ऐसा वो वैसा, ये बिल्कुल नहीं मानते थे। वो सबको मानते थे ये सब कौन है, इंसान है, काला गोरा बच्चा बूढ़ा कोई भी हो, सब के सब इंसान है और सभी को भूख लगती है, सभी का पेट भरता है, सब हंसते हैं, सब रोते हैं, सबके इमोशन एक जैसे हैं, इसलिए सबको एक जैसे जीने का अधिकार है, चाहे वो छोटा हो, बड़ा हो, गमीर, गरीब हो या अमीर हो। तो ये अच्छे अच्छे उपदेश हमारे संत हमें देते थे। तो उनमें से एक नाम था चक्रधर स्वामी का। So several man and woman become his follower. इनके अच्छे विचारों के कारण कुछ लोग उनके फॉलोअर्स बन गए, मतलब उनके भक्त बन गए, उनकी पूजा करने लगे, उनको फॉलो करने लगे, उनकी बातों को मानने लगे, उनके उपदेश पर, उनके विचारों पर चलने लगे। जैसे कि आप अपने जो आपके जो टीचर्स हैं, टीचर्स ने आपको कुछ बात बताया, आप उन टीच-, उन बातों को फॉलो करते हो, है ना। तो वैसे ही वे अपने गुरु की बातों को फॉलो करते थे। तो लोगों के गुरु कौन थे? Chakradhar Swami. So the <clears throat> sects he establish he is known as Mahanubhav sects. उन्होंने अपना एक खुद का सेट बनाया, सेट्स बनाया। ओके, तो ये सेट्स क्या था? ये सेट्स मतलब होता है पंथ, पंथ यानी होता है धर्म। उन्होंने खुद का एक पंथ बनाया, उस पंथ का नाम था महानुभाव पंथ। आज भी इस पंथ के बारे में आप सुनते होंगे। महानुभाव पंथ के जो लोग हैं वो बड़े ही अच्छे विचारों के होते हैं। उनके विचार, उनकी भावना, उनकी सोच, उनका खान पान बहुत ही अच्छा होता है। Okay, so memorable incidents from his life have been compiled in a book titled Leela Charitra. तो एक बुक बनाई गई थी लीला चरित्र नाम की, और लीला चरित्र के नाम की बुक में श्री चक्रधर स्वामी जो है इनकी पूरी गाथा, इनकी पूरी बातें एक बुक में लिखी गई है, कंपाइल्ड की गई है, रची गई है, संग्रह किया गया है। कंपाइल्ड करना मतलब होता है संग्रह करना। मतलब जो श्री चक्रधर स्वामी है, श्री चक्रधर स्वामी की पूरी बातों को एक बुक में कंपाइल्ड किया गया, संग्रह किया गया, लिखा गया और उस बुक का नाम दिया गया लीला चरित्र। ये जो बातें बता रहे हैं, आपको समझा रहे हैं, इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए चलिए, क्योंकि ये जो वीडियो है ये बहुत बड़ा बनने वाला है। हम एक ही पार्ट में पूरा लेसन कंप्लीट करेंगे। अगर आपको वीडियो बहुत बड़ा लगता है तो आप पार्ट पार्ट में देख सकते हो। आज थोड़ा सा देख लो, कल थोड़ा सा देख लो। ओके, संत नामदेव, उसके बाद है Sant Namdev. Sant Namdev was a great devotee. तो संत नामदेव जो थे, Sant Namdev was a great devotee of Vitthal. वो विट्ठल के, भगवान विट्ठल के वो डिवोटी थे, भक्त थे। संत नामदेव विट्ठल को मानते थे। ओके, उनके बहुत बड़े भक्त थे। डिवोटी यानी हम भक्त कह सकते हैं। So he live in the village Narsi. वो नरसी नाम के गांव में रहते थे। He composed numerous song in praise of God. God. तो जो संत नामदेव है, इन्होंने कई सारे गाने बनाए। ही, ही कंप्रेस्ड और ही, uh, he composed numerous song in praise of God. Praise मतलब प्रशंसा, भगवान को खुश करने के लिए संत नामदेव ने भगवान के ऊपर बहुत सारे गाने बनाए। आप अभी भी यूट्यूब पर सर्च करके संत नामदेव के कीर्तन भजन सुन सकते हैं, बहुत ही अच्छे हैं। और उन्होंने अपने भजन में, व्यंग में, कीर्तन में लोगों को बताया है, लोगों को अच्छी अच्छी बातें सिखाई और समझाई है। Okay, so kirtan, song and stories based on religious theme. तो कीर्तन का मतलब ये होता है, संत नामदेव जो थे वो कीर्तन भी गाते थे। कीर्तन का मतलब वो होता है जिसमें एक गाना होता है, गाने में एक कहानी बताई जाती है और ये जो कहानी होती है धर्म के नाम के अनुसार होती है, धर्म के नाम पर बताई जाती है। ओके, धर्म से रिलेटेड होती है, मतलब भजन से लोगों को अच्छी बातें, मतलब सॉन्ग के थ्रू लोगों को अच्छी बातें सिखाई जाती है। जैसे आप कहानी में बड़ी अच्छी अच्छी बातें सुनते हैं ना, वैसे बड़ी अच्छी अच्छी बातें कीर्तन की मदद से, गानों की मदद से सिखाई जाती थी और वो गाने संत नामदेव गाते थे। देखिए संत नामदेव ये जो है ये संत नामदेव है और देखिए इनके हाथ में क्या है, एक वीणा है, ओके, और इनसे वो गाने गाते थे और म्यूजिक भी देते थे। मतलब देखिए इनके पहनावे से और इ-, इनका गेटअप देखिए, इनके पास जो सामान है ये किसके लिए, म्यूजिक के लिए। तो वो गाना गाकर लोगों को जगाते थे, लोगों को समझाते थे, अच्छी बातें बताते थे। Everywhere, everywhere and brought about general awakening among the people. He moved all over Maharashtra to spread Bhagavad Dharma and taught the people deep devotion of God. तो संत नामदेव जो थे वो हर जगह घूमे, पूरे महाराष्ट्र भर घूमे, महाराष्ट्र में हर जगह गए और उन्होंने भगवत धर्म स्थापित किया या भगवत धर्म का प्रचार किया और उन्होंने बताया कि लोगों को भगवान को मानना चाहिए, डीप डिवोशन ऑफ गॉड, भगवान को मन से मानो, पूरे तन मन धन से मानो भगवान को, भगवान की पूजा करो, अर्चना करो, भगवान को अच्छे से मानो ताकि हमें मन की शांति प्राप्त हो। He installed, he instilled in them the desire to protect their religion. और वे लोगों के मन में एक बात बताते थे, संत नामदेव क्या बताते थे कि अपने धर्म को बढ़ाओ, अपने धर्म के प्रति आप अपनी रुचि दिखाओ, ओके, अपने धर्म के प्रति आप डेवोटेड हो और अपने धर्म को बचाओ, ओके, ये सब चीजें वो लोगों को सिखाते थे। मतलब आप जिस भी धर्म के होंगे, that is मतलब डजेंट माइंड, आप किस धर्म के हो इससे फर्क नहीं पड़ता, पर आप जिस धर्म से हो उस धर्म की आप रक्षा करो, उस धर्म की, उस धर्म में जो भगवान है उनकी आप अच्छे से पूजा करो, उस धर्म में जो अच्छी अच्छी बातें सिखाई जा रही है वो अच्छी अच्छी बातें सीखो। ये किसका काम था? संत नामदेव का। सो Sant Namdev later travel all over India spreading the message of humanity. उसके बाद संत नामदेव पूरे भारत भर घूमे और पूरे भारत भर उन्होंने ह्यूमैनिटी का मैसेज दिया। ह्यूमैनिटी मतलब होती है मानवता। मानवता का मतलब होता है इंसान इंसान को इंसान जैसा ही समझे, मानव मानव को मानव ही समझे। कुछ लोग होते हैं ना, जैसे कि आपने देखा होगा पुराने राजा महाराजाओं के सीरियल या पिक्चर्स में कि राजा महाराजा लोगों को कोड़े से मार रहे, पीट रहे, मतलब इंसान ही इंसान पर अत्याचार कर रहा है। ये नहीं होना चाहिए। वो कहते थे कि मानव मानव ने मानवता रखनी चाहिए, ह्यूमैनिटी रखनी चाहिए। मानव ने मानव को मानव जैसा समझना चाहिए, जानवर जैसा नहीं समझना चाहिए। इसलिए सबके साथ अच्छे विचारों से रहना है। So he travel to Punjab and spread the message of equality among the people there. तो वो पंजाब भी गए, संत नामदेव महाराष्ट्र में घूमे, पूरे ऑल ओवर इंडिया में घूमे, इंडिया में वो पंजाब में भी गए और पंजाब में जाकर वहां के लोगों को भी उन्होंने इक्वालिटी के बारे में बताया। इक्वालिटी मतलब समानता, एकता, कि सब हम एक जैसे हैं, सबने मिलकर रहना चाहिए। He compose the song in Hindi, उन्होंने हिंदी में गाने बनाया। Even today some of his verse are include in a Guru Granth Sahib. आज भी उनके वर्स, उनके वर्स मतलब होते हैं पद, पद मतलब पंक्तियां, मतलब गाने जो होते हैं ना, गाने जो गाने बोलते हैं ना, तो गाने के जो कड़वे होते हैं, गाने की जो कुछ लाइनें होती है या गानों की जो कुछ अच्छी बातें होती है, ऐसी अच्छी अच्छी बातें आज भी पंजाब में गुरु ग्रंथ साहिब एक होली बुक है सिख लोगों की, जो पंजाबी लोग होते हैं ना, पंजाबी लोगों की एक ग्रंथ है। होली बुक मतलब होता है ग्रंथ, पंजाबी लोगों का एक ग्रंथ है, उस ग्रंथ का नाम है गुरु ग्रंथ साहिब। उस गुरु ग्रंथ साहिब ग्रंथ में संत नामदेव के पद अभी भी लिखे गए हैं, उनके पंक्तियां लिखी गई है, उनके भजन, उनके कीर्तन वहां पर लिखे गए। His songs are still sung all over Maharashtra with a great love and devotion. आज भी पूरे महाराष्ट्र में संत नामदेव के गाने गाए जाते हैं, भजन गाए जाते हैं। अभी भी यूट्यूब पर बहुत सारे संत नामदेव के गाए हुए भजन हैं जो दूसरे लोगों द्वारा गाए, उनके गाए हुए भजन अभी लिखित रूप में है, दूसरों ने उनके भजन को गाकर सुनाया, आप उन सुन सकते हैं। ओके, आप अपने पेरेंट्स को बोलिए कि हमें इनके भजन सुनने हैं, आप सुन के देखिए, इतने सुंदर भजन है, इतने अच्छे सॉन्ग हैं जिसमें वो लोगों को अच्छी बातें बताते हैं। उसके बाद अगले संत आते हैं संत ज्ञानेश्वर। ओके, संत ज्ञानेश्वर, इसे ध्यानेश्वर नहीं पढ़ना है हमें, we have to read it Sant Dnyaneshwar. Sant Dnyaneshwar family belong to Apegaon. ये कहां से थे? अपेगांव से थे। उसके बाद निवृत्त, Nivruttinath, okay, Nivruttinath and Sopan Dev were his brother. Sant Dnyaneshwar के दो भाई थे, एक थे निवृत्तिनाथ और दूसरे थे सोपान देव, ये इनके ब्रदर, ब्रदर थे। मुक्ताबाई उनकी बहन थी, उनकी सिस्टर थी। ठीक है, संत ज्ञानेश्वर को दो भाई एक बहन, भाई का नाम निवृत्तिनाथ और दूसरे भाई का नाम सोपान देव, और जो उनकी सिस्टर थी उनका नाम था मुक्ताबाई। उसके बाद bigoted man of the time used to look down upon these children because they were the offspring of sannyasi. उस समय कुछ बायगोटेड लोग थे। बायगोटेड मतलब धर्मार्थ या कट्टरपंथी, कट्टरपंथी, कुछ ऐसे कट्टरपंथी या धर्मार्थ ऐसे लोग थे। वो ज्ञानेश्वर, उनके दोनों भाई, ज्ञानेश्वर कितने, तीन भाई थे और एक बहन, एक ज्ञानेश्वर, दूसरे भाई थे निवृत्तिनाथ, तीसरे भाई थे सोपानदेव और एक चौथी बहन थी। ओके, इन चारों भाई बहनों को लोग बहुत भला बुरा कहते थे। ओके, उनका अपमान करते थे। क्यों करते थे? ये जो कट्टरपंथी बायगोटेड मैन है, the time used to look down upon these children because they were offspring of sannyasi, क्योंकि वो एक संन्यासी के बच्चे थे। अब आप कहेंगे सन्यास लेना तो अच्छी बात है, सभी संतों ने सन्यास लिया है, फिर संन्यासी के बच्चे होना बुरी बात क्यों है? तो कट्टरपंथी मतलब जो सन्यास ले लेता है, ओके, उनके बच्चे नहीं होते। अब जो संत ज्ञानेश्वर थे उन्होंने पहले सन्यास लिया, ये बातें हम पढ़ेंगे सामने, मैं आपको बता देता हूं। उन्होंने पहले सन्यास लिया, सन्यास लिया, जो सन्यास ले लेता है वो अपने घर को छोड़ देता है, अपनी पत्नी अपने बच्चे सबको छोड़ के चला जाता है और लोगों का भला करता है। ओके, लोगों के बारे में सोचता है, अपने घर को त्याग देता है। ओके, वो होता है संन्यासी। तो जो सन्यास, उन, उनकी शादी हुई, शादी के बाद उन्होंने सन्यास ले लिया। सन्यास लिया पर उनके गुरु ने उन्हें बताया कि अब तुमने जो सन्यास लिया है उसको छोड़ दो, अपने घर में जाओ और गृहस्थी वाला जीवन जियो। सन्यास लेने के बाद उन्होंने सन्यास छोड़ दिया। सन्यास छोड़ने के बाद उन्हें चार बेट, चार बच्चे हुए, संत ज्ञानेश्वर, निवृत्तिनाथ, उसके बाद हुए सोपान देव और उनकी एक बहन थी मुक्ताबाई। तो लोगों का ये कहना था कि जो संन्यासी होते हैं उन्हें बाल बच्चे नहीं होते, फिर भी इन्हें हुए हैं तो ये लोग संन्यासी नहीं हैं, ये, अ, दोषी लोग हैं। तो इसलिए लोग उनके बच्चों को भला बुरा कहते थे, उनकी हेल्प नहीं करते थे, उन्हें ताने मारते थे। तो it happened like this, their father took sannyas and retired from the worldly life. Okay, मतलब कि उनके पापा ने संन्यास लिया, संन्यास लेने के बाद वो वापस अपने जीवन में आ गए, वापस अपनी दुनिया में आ गए। एज अ संन्यासी ही लेफ्ट होम, जब वो संन्यासी थे उन्होंने घर छोड़ दिया था। But later on obeying the order of his guru, उनके गुरु ने उसे ऑर्डर दिया, he return home and started living with his wife.
उन्होंने, उनके गुरु ने उसे ऑर्डर दिया कि जाओ और तुम अब अपना जीवन जियो, ऐसा उनके गुरु ने कहा था। गुरु ने ऑर्डर दिया था। अब गुरु ने आदेश दिया है तो मानना पड़ेगा। तो उन्होंने अपने गुरु का आदेश माना और वो अपने वाइफ के साथ रहने लगे। फिर their four children were born afterward, उसके बाद उन्हें चार बच्चे हुए। The narrow minded religious leader did not think it right that sannyasi should have children. तो जो लोगों, लोग थे उस समय के, वो ये सोचते थे कि जो लोग संन्यासी होते हैं उन्हें बच्चे नहीं होते, ओके, वे बच्चे पैदा नहीं करते हैं। तो ऐसा उन्होंने किया तो ये एक तरह का पाप है, आप पापी लोग हैं, और ऐसा करके वो उन लोगों को सताते थे। Okay, so people, so people persecuted, people जो थे वो जो लोग थे वो उन बच्चों को, उन चारों भाई बहन को परसिक्यूटेड करते थे। क्या करते थे? परसिक्यूटेड मतलब होता है सताना। क्या करते थे? उन्हें सताते थे, परेशान करते थे। सताना या परे, सॉरी पेरे नहीं, परेशान करना, वो परेशान करते थे। These children, these children and banish them from their community. और उनकी जो जात पात थी उन लोगों की, मतलब वो जिस गांव में रहते थे उस गांव से, वो जो समाज से इन लोगों को बाहर कर दिया गया था कि ये लोग समाज में रहने लायक नहीं है, इनलिए उनको बैनिश कर दिया गया और उन्हें वे सताते थे और ये कहते थे कि ये संन्यासी के बच्चे हैं, क्योंकि संन्यासी बच-, संन्यासी के बच्चे नहीं होते, तो उनके नजर में एक पाप था। पर उनके पापा ने उनके गुरु का आदेश माना था। Once Dnyaneshwar went round the town begging for alms. एक बार ज्ञानेश्वर राउंड पे गए, गांव में घूमने गए, और घूमने के लिए मतलब वो भीख मांगने के लिए गए, भिक्षा मांगने के लिए गए। आर्म्स यानी होता है भिक्षा, ओके, भिक्षा मांगना। तो वो भिक्षा मांगने के लिए गए, but no one would give him any alms. उन्हें किसी ने भी गांव में भिक्षा नहीं दी। He had to listen to abusive language instead. इसके बदले लोग उन्हें भिक्षा तो नहीं दिए, पर भिक्षा देने के बदले लोग उन्हें गाली देते थे और भला बुरा कहते थे। यंग ज्ञानेश्वर, बेचारे जो ज्ञानेश्वर थे, ज्ञानेश्वर उस समय बहुत छोटे थे, तो छोटे से जो ज्ञानेश्वर थे वॉज डीपली पेन, उन्हें बहुत बुरा लगा। ज्ञानेश्वर को उस समय बुरा लगा कि उन्हें किसी ने भिक्षा तो नहीं दिया। ओके, ज्ञानेश्वर देखिए उस समय ज्ञानेश्वर इस उम्र के थे, आपको दिख रहे हैं ये है संत ज्ञानेश्वर, छोटे से बालक है। उस समय उन्हें जब लोगों ने भिक्षा नहीं दिया, ओके, तो उन्हें बहुत बुरा लगा, डीपली पेन, उन्हें अंदर से बहुत बुरा लगा। बाय this incident, ये होने के बाद ही entered his hut and lock the door from inside to Grieve over his lot lot तो वो वापस आए अपने घर घर जाकर वो अपनी झोपड़ी में गए। ओके, अपनी झोपड़ी में वापस आए, झोपड़ी का दरवाजा अंदर से बंद कर दिया और फिर वो क्या हो गए, ग्रीव ओवर his lot, मतलब वो दुखी होकर बैठ गए। दुखी होकर बैठना मतलब जब हम कभी नाराज हो जाते हैं तो कैसे हम किसी कोने में दुबक के छुपके से बैठ जाते हैं और रोते रहते हैं, तो वैसे वो करने लगे। अंदर से दरवाजा बंद कर दिया और अपनी झोपड़ी में बैठकर रोने लगे। उतने में मुक्ताबाई आई। मुक्ताबाई कम, मुक्ताबाई कौन है? उनकी sister. Muktabai come and knock the door. उन्होंने दरवाजा खटखटाया और उन्होंने कहा, she said open the door Dnyaneshwar, Dnyaneshwar भैया दरवाजा खोलो, ऐसा उसने कहा। फिर उसने कहा, how can we remain down, uh, drowned in our own story. Okay, drowned का मतलब होता है डूब जाना, डूब जाना। तो उनकी सिस्टर ने कहा कि हम खुद के दुख में कैसे डूब सकते हैं Dnyaneshwar, how can we remain drown in our own sorrow. Own sorrow, sorrow यानी होता है तकलीफ या दुख। हम खुद के दुख में, अगर हमने खुद की तकलीफों में अगर अपना समय गवा दिया तो हम लोगों की सेवा कैसे करेंगे, लोगों के दुखों को दूर कैसे करेंगे, ऐसा मुक्ताबाई ने कहा। मुक्ताबाई ने क्या कहा अपने भाई से कि भैया अगर आप अपने ही दुखों में डूब जाओगे तो जन कल्याण कौन करेगा, वेलफेयर कौन करेगा, who will then look to the welfare of the world. फिर दुनिया को अच्छी बातें कौन सिखाएगा? अगर तुम दुख में रहोगे तो दुनिया को अच्छी बातें कैसे सिखाओगे, लोगों का वेलफेयर कैसे करोगे, जन कल्याण कैसे करोगे। वेलफेयर का मतलब होता है जन कल्याण करना, मतलब लोगों को अच्छी बातें बताना, लोगों का भला करना। So this word of his sister gave him hope to Dnyaneshwar. जैसे ही मुक्ताबाई ने ये शब्द कहा, मुक्ताबाई के कहे हुए शब्द ज्ञानेश्वर के मन के अंदर उतर गए और ज्ञानेश्वर ने इस वर्ड को एक होप की तरह देखा, एक नई इच्छा की तरह देखा और इस शब्दों से ज्ञानेश्वर के अंदर एक नई इच्छा जागृत हुई। He forgot his personal sorrow and started his work. उन्होंने अपना पर्सनल सॉरो, खुद का दुख, दुख उन्होंने भुला दिया, खुद की तकलीफ उन्होंने भुला दी और वो अपने काम में लग गए। कौन से काम में? वेलफेयर के काम में। वेलफेयर मतलब जन कल्याण के काम में। Everywhere the poor and backward people were being oppressed in the name of the religion. अब हर जगह, उस समय की बात है, उस समय हर जगह पुअर एंड बैकवर्ड, गरीब और पिछड़े जाति के, पुअर यानी गरीब, बैकवर्ड यानी पिछड़े, पिछड़े जाति के लोग, पिछड़े जाति के लोग। तो जो लोग गरीब थे और जो पिछड़े जाति के थे उन पर ऑप्रेस्ड किया जाता था, अत्याचार किया जाता था, उन पर अत्याचार किया जाता था, उन्हें परेशान किया जाता था। In the name of religion, मतलब धर्म के नाम पर उन्हें परेशान किया जाता था कि तुम पिछड़े जाति के हो, तुम हमारे धर्म के लायक नहीं हो, तुम दूर रहो, तुम मंदिर में नहीं जा सकते, तुम हमारे भगवान की पूजा नहीं कर सकते, तुम हमारे घर का पानी नहीं पी सकते, तुम हमारे घर का खाना नहीं खा सकते, तुम हमारे घर में आ नहीं सकते। इस तरह से लोगों पर अत्याचार किए जाते थे। उस समय की बात है जब लोगों में ज्ञान कम था और उन्हीं उन, तो लोगों को ज्ञानी बनाने का काम ही तो संतों ने किया। आज देखिए, छोटा बड़ा अमीर गरीब हम सब मिलकर एक साथ एक स्कूल में पढ़ते, एक बेंच पर बैठते, एक दूसरे से बातें शेयर करते, एक दूसरे का टिफिन शेयर करते, एक दूसरे से बुक्स शेयर करते, हम सब कैसे मिलजुल कर रहते। उस समय ऐसा नहीं था। अब आज जो हम मिलजुल कर रह रहे हैं, ये किसकी, ये किसकी बदौलत है? ये हमारे देश में जो बड़े-बड़े संत हुए, उन्होंने जो ये कार्य किए, उनकी बदौलत है कि आज हम सब मिलजुल कर रहते हैं। So Dnyaneshwar went among the people and taught them to have faith of God. तो ज्ञानेश्वर गांव-गांव घूमते थे और गांव-गांव घूमकर उन गरीब लोगों को और पिछड़े लोगों को, ओके, बैकवर्ड और पुअर लोगों को बताते थे कि तकलीफ हो रही है, डरो मत, भगवान पे भरोसा रखो। Faith of God, they have to faith of God. हमें भगवान पर या आपको भगवान पर भरोसा रखना होगा, सब ठीक हो जाएगा, ऐसा वे कहने लगे। Give equal treatment to all, चाहे गरीब हो या अमीर, सबको एक जैसा ट्रीट करो, सबको एक जैसा समझो, सबको एक जैसा मानो, सबको अपना भाई मानो। ओके, हर इंसान को अपना भाई मानो, हर आदमी को अपना भाई मानो, हर औरत को अपनी बहन, और सबको एक जैसे देखो, ट्रीट, ओके, सबको इक्वल एक जैसी नजर से देखो। Help those in trouble and allay them their misery, okay, misery, misery नहीं माइसेरी। तो हेल्प, अगर लोग कोई ट्रबल यानी होती चिंता या परेशानी, अगर कोई लोग कोई परेशानी में है तो उनके दुखों को, माइसेरी मतलब दुख, ओके, उनके दुख को दूर करो, उनकी परेशानी में उनका साथ दो, उनकी सहायता करो। ऐसे कौन हमें बताते थे? संत ज्ञानेश्वर। उसके बाद this was the gist of his advice to people. और उनकी जो एडवाइस थी, ये एक गिस्ट था, एक सार था, एक समझाने की एक तरीका था। इस तरह से वो लोगों को एडवाइस देते थे। एडवाइस देना मतलब सलाह देना, उपदेश देना। लोगों को वो एडवाइस करते थे कि हमें किस तरह से रहना चाहिए, कैसे रहना चाहिए, कैसे लोगों को सबको एक जैसी भावना से देखना चाहिए, कैसे भगवान की पूजा करनी चाहिए, कैसे भगवान पर भरोसा रखना चाहिए, सब बातें वो समझाते थे। Dnyaneshwar's words are heard in every nook and corner of Maharashtra. आज भी ज्ञानेश्वर, संत ज्ञानेश्वर के जो कहे गए शब्द है वो आज भी हर नुक मतलब नुक्कड़, हर नुक्कड़ पर और हर गली में, हर नुक्कड़, हर चौक, हर गली में, महाराष्ट्र की हर नुक्कड़, हर चौक, हर गली में आज भी संत ज्ञानेश्वर की बातें बोली जाती है, सुनी जाती है, उनके बोले हुए बातों को गीतों में गाया जाता है। For the last 700 years, Sant Dnyaneshwar को अब तक 700 साल हो चुके हैं। पिछले 700 सालों से आज भी हम संत ज्ञानेश्वर की पूजा कर रहे हैं, उन्हें मान रहे हैं और उनकी बातों को फॉलो कर रहे हैं। In those day all religious teaching was confined to Sanskrit book. तो उस समय जितनी भी पढ़ाई थी, उस समय हिंदी तो बोली जाती थी, मराठी तो बोली जाती थी, पर जो लेखनी भाषा थी, लिखावट की भाषा, वो थी संस्कृत की। तो जितनी भी पढ़ाई की बातें, जितनी भी अच्छी बातें हैं, वो संस्कृत की बुक में कन्फाइंड थी। संस्कृत की बुक में क्या थी? कन्फाइंड थी। इसे क्या पढ़ेंगे? कन्फाइंड। कन्फाइंड मतलब बंद। सब कुछ संस्कृत भाषा में लिखा हुआ था। The language ordinary people in everyday was use Marathi, पर लोग महाराष्ट्र में मराठी यूज करते थे, पर लिखी हुई भाषा संस्कृत में थी। Dnyaneshwar wrote his outstanding book Dnyaneshwari in Marathi. Sanskrit की अच्छी अच्छी बातें उन्होंने ली और बहुत अच्छी अच्छी बातें संत ज्ञानेश्वर ने मराठी लैंग्वेज में लिखी। उन्होंने अपना ग्रंथ लिखा और उस ग्रंथ को उन्होंने नाम दिया ज्ञानेश्वरी। एक बुक लिखी, बुक को उन्होंने नाम दिया ज्ञानेश्वरी और वो मराठी में थी, जिसमें बहुत अच्छी अच्छी बातें लिखी थी, जिससे लोगों को सीखने मिले। He thus opened wide for his people and door of knowledge. वो किताब जब उन्होंने लिखी, उस किताब के माध्यम से उन्होंने लोगों के लिए ज्ञान का दरवाजा खोल दिया, डोर्स ऑफ नॉलेज, ज्ञान का दरवाजा। किताब क्या है? ज्ञान का दरवाजा। आप किताब में क्या पढ़ रहे हैं? आप किताब में जो पढ़ रहे हैं वो आप ज्ञान ले रहे हैं, कुछ अच्छी बातें सीख रहे हैं, तो किताबों को ज्ञान का दरवाजा कहते हैं। तो संत ज्ञानेश्वर ने लोगों के लिए ज्ञान का दरवाजा खोल दिया था उस बुक को लिखकर, ज्ञानेश्वरी को लिखकर। Where he preached the ideal of brotherhood among, वहां पर वे लोगों को क्या करते थे? उपदेश देते थे ब्रदरहुड के, मतलब भाईचारे के। क्या होता है इसका मतलब? भाईचारा, बंधुता। इसे हम बंधुत्व या बंधुता भी कह सकते हैं। भाईचारा मतलब सब एक जैसे मिलकर रहना, भाई ने भाई जैसे मिलकर एक दूसरे के साथ भाईचारा रखना। So all man at very early age at Alandi near Pune, Dnyaneshwar took samadhi. अब जब ज्ञानेश्वर अपनी उम्र के हो गए, ओके, उन्होंने अपना पूरा काम कर लिया। जब उन्हें लगा कि मैंने मेरा काम पूरा कर लिया है और मैंने बहुत लोगों को जागरूक कर दिया है, तब संत ज्ञानेश्वर ने अर्ली एज में, मतलब वो बूढ़े भी नहीं हुए थे, बहुत ही कम उम्र में आलंदी, ये एक गांव का नाम है, आलंदी गांव जो पुणे के पास है, वहां पर ज्ञानेश्वर ने जीवित समाधि ली थी। That he put himself in a trance from which never come out. उन्होंने खुद को ट्रांस में बदल दिया। ट्रांस यानी ही होता है समाधि। उन्होंने खुद की समाधि लेनी। समाधि लेना मतलब जिंदा ही खुद को मार देना, मतलब कुछ इस तरह से समाधि लेना कि उन्होंने खुद को मार दिया, समाधि ले ली, इस जीवन से मुक्त हो गए। ओके, वो कहाँ पे लिया उन्होंने? आलंदी गांव में, पुणे में। उन्होंने एक जीवित समाधि ले ली और वो हमेशा के लिए हम सबको छोड़कर चले गए। Even today on the eleventh day of Ashadh and Kartik. Ashadh और कार्तिक ये भारतीय सौर वर्ष के महीने हैं। जैसे हम चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद, कार्तिक, अग्रहायण, पौष, माघ, फाल्गुन, ये जो बोलते हैं ना, जैसे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल जैसे महीने होते हैं, वैसे हिंदी सौर वर्ष के महीने होते हैं। तो आषाढ़ और कार्तिक के महीने में eleventh day of Ashadh and Kartik, इसे eleventh day of Ashadh and Kartik को हम कहते हैं एकादशी। एकादशी आषाढ़ और कार्तिक के दिन, एकादशी के दिन, आषाढ़ और कार्तिक महीने में अभी भी लाखों लोग, लैक्स ऑफ पिलग्रिम्स, पिलग्रिम्स का मतलब होता है भावार्थी, श्रोता, या फिर हम कह सकते हैं भक्ति, ओके, या फिर पिलग्रिम्स का एक और एक्चुअल मीनिंग है तो वो है तीर्थयात्री। मतलब जो लोग यात्रा पर जाते हैं ना उसे कहते हैं यात्री, तीर्थ यात्रा पर जो लोग जाते हैं। तो अभी भी, आज भी लाखों लोग आषाढ़ और कार्तिक में एकादशी के दिन लाखों यात्री आलंदी और पंढरी में जाते हैं, पूरी भक्ति के साथ जाते हैं और वहां पर उन संतों को याद करते हैं, उनके कार्यों को याद करते हैं, उन्हें पूजते हैं, उनके भजन गाते हैं। तो ये थे संत नामदेव, सॉरी संत ज्ञानेश्वर। अब हम पढ़ेंगे संत एकनाथ के बारे में। Okay, Sant Eknath carried on the work started by Sant Namdev and Sant Dnyaneshwar. संत, देखिए, संत एकनाथ के पहले कौन कौन थे?
संत नामदेव थे और संत ज्ञानेश्वर थे। संत नामदेव और संत ज्ञानेश्वर ने जो बातें लोगों को सिखाई उसी बातों को आगे बढ़ाया किसने? संत एकनाथ ने। बात को ध्यान में रखना है स्टूडेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। संत नामदेव और संत ज्ञानेश्वर, इनके उपदेश को आगे किसने बढ़ाया? तो वो थे Sant Eknath. Okay, so he lived in Paithan. Paithan में रहते थे संत एकनाथ। कहाँ रहते थे? पैठन में ही। पैठन, पैठन आपने देखा पुणे के पास है। पैठन जो है पुणे से लगभग 100 किलोमीटर दूर है। आपने खट्टा मीठा मूवी देखी है, है ना? वो पैठन गांव में ही शूट हुई है। Okay, so he preached that the way to reach God was through devotions, भक्ति मार्ग। वो लोगों को प्रीच्ड करते थे, मतलब उपदेश देते थे। क्या उपदेश देते थे? वो ये कहते थे लोगों से कि अगर the that the way to reach God was through devotion, मतलब अगर तुम्हें भगवान की प्राप्ति करनी है तो एक ही एक मार्ग है भगवान को प्राप्त करने का, that is a भक्ति मार्ग। ईश्वर की भक्ति कीजिए, देखिए अंदर से आत्मा को कैसे शांति मिलती है। ओके, तो भगवान को पाना है तो एक ही इलाज है, एक ही रास्ता है, भक्ति मार्ग। और वो यही लोगों को बताते थे। कौन बताते थे? Sant Eknath. He wrote numerous religious song. उन्होंने कई धर्मों के गीत लिखे हैं जिन्हें अभंग या फिर, ये अभंग या फिर इसे ओविया, ओके, ओवीज या ओविया कहते हैं, या फिर भारूड्स, ये इन्होंने लिखा है। अभंग, ओवीज, भारूड ये क्या है? ये ऐसे गाने हैं जिसमें धर्मों की बातें, अच्छी बातें, लोगों के अच्छे विचारों की बातें की जाती है। His advice to people was not to accept any distinction of high and low. वो लोगों को यही समझाते थे कि इस बातों को मत मानो। कौन सी बात? हाई एंड लो, कोई ऊंचा नहीं है, कोई नीचा नहीं है, सब एक जैसे हैं। इंसानों में कोई भेदभाव नहीं है, सब इंसान एक जैसे हैं, कोई छोटा नहीं, कोई बड़ा नहीं, कोई ऊंचा नहीं, कोई नीचा नहीं, इनमें कोई डिस्टिंक्शन नहीं है, कोई भेदभाव नहीं है। ये वो लोगों को समझाते थे। He made friend with the poor and downtrodden and taught them devotion to God. वो ही मेड फ्रेंड, जो गरीब लोग थे, पुअर पीपल यानी गरीब लोग, डाउन ट्रोडन मतलब पिछड़े जाति के, ओके, गरीब लोग, पिछड़े जाति के लोगों को वो अपने दोस्त बनाते थे। ही मेड फ्रेंड, वो किसके साथ दोस्ती करते थे? गरीब के साथ और पिछड़े लोगों के साथ अब दोस्ती बनाते थे और उनसे कहते थे कि भगवान की पूजा करो, भगवान को डिवोट करो, भगवान के बारे में सोचो। अच्छे कामों में जब आप भगवान की भक्ति करेंगे आपका मन शांत रहेगा और आप अच्छे कामों में लोगों का साथ देंगे। सो ही लव्स एक्सटेंड, उनका प्यार लोगों के लिए बढ़ते गया, लोग उनके प्रति जागरूक होते गए। Even The dumb animal, वो मतलब इतने अच्छे थे, डम्ब एनिमल मतलब मूक, मूके, मूके जानवर जो बोल नहीं सकते थे। ओके, जो डम्ब एनिमल, जैसे संत एकनाथ कहते थे कि जैसे हम इंसान हैं, हमारे अंदर एक जीव है, हमारे अंदर एक शरीर है, वैसे ही जो जानवर है वो हमसे बातें नहीं कर सकते थे, उन्हें हम मूका कहते, मूके जानवर जो है, ओके, जो मूके जानवर है उन्हें भी तकलीफ होती है। एक छड़ी अगर आपके हाथ में पड़ी तो आपको भी दर्द होगा, और उस जानवर को, चाहे वो कुत्ता हो, बिल्ली हो, गाय हो, बैल हो, कोई भी हो, उनको भी अगर एक लकड़ी मारेंगे तो उन्हें भी दर्द होगा। मतलब हम सब एक जीव है और हम सब में एक जान है और हम सब में एक आत्मा है और उस आत्मा में बसा एक भगवान है। तो किसी को मत मारो, सबको पूजो, सबकी पूजा करो, सबकी सहायता करो। तो वो जैसे जा-, जैसे बोलते थे कि इंसान को इंसान जैसा समझो, इंसान के साथ इंसान जैसा व्यवहार करो, वैसे जानवरों के साथ भी जो हमें अपने दुख नहीं बता सकते। जानवर को तकलीफ हुई तो आपको बता थोड़ी सकता है कि मुझे बुखार है या मेरा पेट दर्द कर रहा है, मेरा सिर दर्द कर रहा है, मेरा हाथ दर्द कर रहा है, आज मैंने ज्यादा काम कर गया, मैं थक गया हूँ। क्या एनिमल हमें ऐसा नहीं बता सकते ना? बिल्कुल नहीं बता सकते। फिर भी हम अगर उन्हें पालते हैं, उनसे अगर अपनी कमाई करते हैं, जैसे हम अपने घर में डॉगी पालते हैं, बिल्ली पालते हैं, काउस को रखते हैं, बुल को रखते हैं, उनसे हम कितना हैवी काम करवा लेते हैं। तो अगर हम उनसे हैवी काम करवाते हैं तो उनकी सुरक्षा करना, उनकी देखभाल करना, ये हमारा नैतिक कर्तव्य है। ऐसा संत एकनाथ लोगों को बताते थे। तब देखिए कितने अच्छे उनके विचार थे। He exhorted the people to love all living beings and practice what he preached. वो सभी लोगों को एग्जॉस्ट करते थे, आवाहन करते थे। एग्जॉस्ट का हम बोल सक-, बोल सकते हैं आवाहन, आह्वा, आह्वान, आह्वान करना, मतलब इस बात को लोगों तक पहुंचाना कि हम सब लिविंग थिंग हैं, हम सब सजीव हैं और हम सब को सबकी चिंता करनी चाहिए। ऐसे वो उपदेश लोगों तक देते थे। One day he was going to the river Godavari for a bath. It was noon and very hot. एक दिन वो दोपहर के समय गोदावरी नदी में गए नहाने के लिए। उस समय बहुत गर्मी थी। The sand bed along the river side was very hot. मतलब जो नदी में जो रेत थी, नदी के बाहर जो किनारे पर रेत होती है ना, वो पूरी रेत बहुत गर्म थी। He heard a crying of poor child sitting on the hot sand. उसने देखा कि एक गरीब लड़का एक बेचारा छोटा सा लड़का, छोटा सा बेचारा लड़का, पुअर मतलब यहाँ पर बेचारा होगा, गरीब नहीं, बच्चा गरीब कैसे होगा, वो तो अभी छोटा है ना, ओके, तो पुअर, पुअर मतलब बेचारा, एक बेचारा बच्चा गरम गरम रेत पर बैठा हुआ है, ऐसा उन्होंने देखा। Eknath looked around and saw the child, उसने बच्चे के रोने की आवाज सुनी, इधर उधर देखा, उन्होंने बच्चे को ढूंढा, बच्चा उन्होंने देखा। He rushed to him and looked around for the child parent, वो बच्चे की तरफ दौड़ते हुए गया, बच्चे के पेरेंट्स को देखा, बच्चे के वहाँ पर माँ बाप नहीं थे। He pick up the child in his arms, उन्होंने अपनी गोद में उस बच्चे को, अपने हाथों में उस बच्चे को उठा लिया। वाइप his tears, उसके आँसू पोंछे, एंड रीच हिम होम, और उसे उसके घर पहुँचा दिया। मतलब इन्होंने इतना महान काम किया, वो सभी की चिंता करते थे, छोटा बड़ा, जानवर इंसान, सभी को वो एक जैसा समझते थे, सभी की चिंता करते थे। In this way by his personal example Eknath impress the message of love and equality on the mind of people. इनके जो इतने अच्छे काम थे, इनके जो एग्जाम्पलरी वर्क थे, इनके काम से लोग इंप्रेस्ड हुए, लोग प्रभावित हुए, और इनके मैसेज थे लोगों को, सबको प्यार करो, समानता से देखो, इक्वालिटी, लव, इक्वालिटी, ओके, ये लोगों के दिमाग में उन्होंने भर दिया, लोगों को ये अच्छी बातें उन्होंने सिखाई। ओके, ये थे हमारे संत एकनाथ। अब उसके बाद चलते संत तुकाराम की ओर। Two great sant Tukaram and Ramdas lives in Shivaji time. जब शिवाजी महाराज थे उस समय दो संत तब थे, तब वे दो संत उस समय के थे, शिवाजी महाराज के समय के थे। उन संत का नाम है Tukaram and Ramdas. Tukaram come from Dehu, Tukaram Dehu से आए हुए थे, देहू पुणे शहर के पास है। He own a farm and also a grocery shop, उनका खुद का खेत था और उनकी सब्जी भाजी की दुकान थी, ओके, या किराना दुकान थी, ऐसा समझिए, सब्जी भाजी किराना सब उसमें मिलता था। He is forefather, forefather का मतलब होता है पूर्वज, उनके जो पूर्वज थे use to lend money to the needy people, मतलब जो लोग जरूरतमंद थे, ऐसे जरूरतमंद लोगों को, नीडी पीपल मतलब जरूरतमंद लोग, जरूरतमंद लोगों को वो मनी लैंड करते थे। लैंड मनी मतलब कर्ज, ऋण देना या फिर कर्ज, पैसों को कर्ज, पैसों का कर्जा देते थे, कर्ज पर पैसा देते थे और ब्याज के साथ उनसे वसूलते थे। ये उनके फोर फादर्स का काम था, मतलब उनके पूर्वजों का काम था। ओके, संत तुकाराम के। तो संत तुकाराम के जो पूर्वज थे वो क्या करते थे, लोगों को पैसा उधार देते थे, उनकी खुद की दुकान भी थी और खेत भी था। Tukaram drowned in the river Indrayani. वो उन्होंने क्या किया, वो एक नदी थी उनके गांव में जिसका नाम है इंद्रायणी। इंद्रायणी नदी में गए। All record of loan paper he had thus give relief to many. मतलब Tukaram drowned the river Indrayani, मतलब जितने भी रिकॉर्ड थे, मतलब जब भी लोग कर्जा लेते थे तो पेपर पर साइन करते थे और बाद में उन्हें पैसे मिलते थे। फिर लोग पैसे नहीं दे पाते थे, लोग परेशानी होते, मतलब किसी से हम पैसा लेते, कर्जा लेते तो एक टेंशन होता है सर पे कि हम उनके पैसे कब वापस करेंगे। ऐसे लोग बहुत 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 परेशान थे। तो ये परेशानी संत तुकाराम महाराज से देखी नहीं गई और उन्होंने क्या किया कि उन्होंने सारा रिकॉर्ड उठाया जो भी उनके पास था, इंद्रायणी नदी में गए और पूरा विसर्जित कर दिया, सब कुछ नदी में फेंक दिया और जितने भी लोग थे सबको उन्होंने कर्ज से मुक्त कर दिया। उन्हें कोई लालच नहीं था, नहीं चाहिए मुझे पैसा, मुझे तकलीफ नहीं देना है लोगों को, मुझे लोगों का भला करना है। He would go to the neighbouring hill and sing song in a praise of God Vitthal. वो विट्ठल को बहुत मानते थे, भगवान विट्ठल की वो पूजा करते थे, विट्ठल को बहुत मानते थे। तो वो अपने गांव के पास की पहाड़ी पर जाते थे और वहां पर जाकर विट्ठल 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 भगवान विट्ठल के वो सॉन्ग गाते थे, praise of God. On the eleventh day Ekadashi, okay, Ekadashi, the month of Ashadh and Kartik, Ashadh और कार्तिक महीने का ग्यारहवां दिन जिसे हम एकादशी कहते हैं, he would go to Pandhar, Pandharpur. तो तुकाराम महाराज पंढरपुर जाते थे and he wrote devotional song, okay, उन्होंने बहुत अच्छे अच्छे सॉन्ग भी लिखे थे, अभंग भी लिखे थे एंड परफॉर्म कीर्तन भी वो करते थे, अभंग करते थे, कीर्तन करते थे, भजन करते थे। देखिए ये है संत तुकाराम महाराज। संत तुकाराम महाराज देखिए उनके एक हाथ में वीणा है, कुछ बजाने की चीजें हैं और यहाँ पर देखिए सभी लोग बैठे हुए हैं, सभी लोग बैठे हुए उनके, उनके गाने, उनके भजन कीर्तन सुन रहे हैं। और इनके भजन कीर्तन में क्या होता था, वो लोगों को समझाते थे कि लोगों के साथ अच्छे से रहिए, लोगों के साथ प्यार से रहिए, किसी को तकलीफ मत दीजिए, सबके दुख दर्द को समझिए, सबके साथ अच्छे से रहिए, ऐसा संत तुकाराम समझाते थे। देखिए सभी लोग वहां पर बैठे हुए हैं और इनके भजन सुन रहे। Even that Shivaji Maharaj also sitting here to listen his bhajan and kirtan. उस समय शिवाजी महाराज भी थे और शिवाजी महाराज हमारे राजे तो थे, ये भी भजन और कीर्तन सुनते थे। और इन्हीं भजन और कीर्तन की मदद से शिवाजी महाराज बहुत ही डिवोशनल हुए, उनके मन में एक अच्छे विचार जागृत हुए और उन्होंने भी लोगों का भला करने की सोचा। Okay, so abhang and perform kirtan, thousand flocked to listen to him. हजारों लोग वहां पर आते थे और उन्हें सुनते थे, उनके भजन कीर्तन। Shivaji Maharaj also attend his kirtan. Shivaji Maharaj भी उनके कीर्तन को अटेंड करते थे। Sant Tukaram preached to people about the virtues of pity, forgiveness and peace of mind. तो संत तुकाराम क्या करते थे? प्रीच करते थे, मतलब उपदेश देते थे। बार बार ये वर्ड आ रहा है, याद कर लीजिए, उपदेश देते थे। क्या उपदेश देते थे संत तुकाराम लोगों को? टू पीपल अबाउट वर्च्यूज, मतलब गुण, लोगों में वो गुण, गुण मतलब अच्छे अच्छे गुण देते थे। किस बात के गुण देते थे? पीटी मतलब होता है दया, फॉरगिवनेस मतलब क्षमा, पीस मतलब शांति, पीस ऑफ माइंड, शांति। वो उपदेश देते या संदेश देते थे लोगों को दया, क्षमा और शांति का, कि लोगों को, लोगों पर दया करना सीखो, अगर किसी से गलती हो जाए तो उसे क्षमा करना सीखो और अपनी मन को शांत रहना सीखो। ये संत तुकाराम लोगों को बताते थे, दया, क्षमा और शांति। मतलब अगर कोई गरीब है और अगर आप अच्छे हो तो उस गरीब पर दया दिखाओ। अगर किसी बड़े या छोटे से कोई गलती हो गई तो उसे डांटने के बजाय, डांटने के बदले उसे माफ करो, उसे क्षमा करो और अपने मन को शांत रखो। ऐसा कौन सिखाते थे? संत तुकाराम महाराज। ओके, उसके बाद he also give, he also give them the message of equality, और वो समानता का मैसेज भी देते थे। तो देखिए सभी संतों ने लगभग एक जैसा ही काम किया है, सभी ने अच्छी बातें ही लोगों को बताई है। He alone is a sant of and a God dwells with him who call the weak and the downtrodden as his own. He impressed his truth on the mind of people. He made them think. People accepted him as a great religious leader and soared their praise on him. मतलब उन्होंने लोगों के दिमाग में, लोगों के मन में इतनी अच्छी अच्छी बातें भर दी थी कि लोग उन्हें एक बहुत अच्छा धर्म का निर्माता या धर्म को लेके चलने वाला समझते थे और उनकी लोग प्रशंसा करते थे, उनकी जय जयकार करते थे। आज भी, आज भी संत तुकाराम की, के बात लोग कहते हैं, उनका एक व्यंग, एक दोहा आपको सुनाना चाहूंगा जो मराठीमध्ये आहे। जे का रंजले गांजले त्याशी म्हणे तो आपुले, तोची साधू ओळखावा देव तेथीचा जाणावा। क्या कहा मैंने? जे का रंजले गांजले त्यांशी म्हणे तो आपुले, तोची साधु ओळखावा देव तेथेच जाणावा। मतलब इसका मतलब यह है कि संत तुकाराम कहते थे कि जो भी गोर गरीब है, जो भी पिछड़ा है, गोर गरीब है, बेचारा है, ऐसे लोगों की जिसने मदद किया, जिसने इंसान को इंसान समझा, भगवान वही है। देव की प्राप्ति तभी होंगी। ओके, आप बोलते हो ना कि भगवान मूर्ति पूजा है ना, मूर्ति को पूज रहे हैं, इसे पूज रहा है, उसे पूज रहे हैं। अरे मूर्ति को पूजने से क्या होगा? मूर्ति को पूजने से कुछ नहीं होने वाला है। वो जो गरीब, जो, जो गरीब लोग होते हैं उनकी सेवा करना, मानव की सेवा करना, इंसान की सेवा करना ही असली धर्म है। मतलब आप किसी गरीब को अगर उसकी मदद करते हो तो वो जो दुआ देगा दिल से, उसी से आपको पुण्य मिलने वाला है। मैं मेरी एक स्टोरी आपको बताता हूं। मैं मेरे स्कूल से, जॉब से वापस आ रहा था, ओके, तो ये पढ़ते पढ़ते एक छोटी सी स्टोरी मेरी, वापस आ रहा था तो जस्ट मार्केट में काफी गर्मी का, अभी, अभी रिसेंटली की बात है, बहुत तेज धूप थी बच्चों, गर्मी का समय था, लगभग वो था मई जून का टाइम था, और इतनी कड़ी धूप में एक गरीब इंसान, एक बेचारा व्यक्ति जिसके बदन पर कपड़े नहीं है, सिर्फ पैंट उन्होंने पहना है, चप्पल उनके पैरों में नहीं है, इतनी गरम गरम सड़क पर वो बैठे हुए थे, पैर फैलाकर बैठे हुए थे। और बैठे क्यों थे कि किसी इंसान का चिवड़ा, मिक्सचर जो होता है ना, जो हम दुकान से खरीदते हैं मिक्सचर, वो गिर गया था और वो फैला हुआ था। वो एक एक मिक्सचर को उठाते थे, चुन चुन कर खा रहे थे। मैंने ये देखा, मुझसे बिल्कुल देखा नहीं गया। मैं थोड़ा आगे गया, आगे समोसे की दुकान थी, मैंने एक प्लेट समोसे वहां से खरीदे, गर्मा गर्म समोसे उस व्यक्ति को पहुंचा दिए। तो उस व्यक्ति के मन से जो दुआ निकली होगी मेरे लिए, वो अच्छी निकली। तो मूर्ति पूजा में कुछ नहीं रखा हुआ है, इंसान के पूजा में रखा हुआ है। मैं ये नहीं कहता कि आप मूर्ति पूजा मत करो या भगवान को मत मानो, भगवान को मानना चाहिए, मूर्ति पूजा करनी चाहिए, ओके। तो उससे हमें एक पिक्चर मिलता है कि ये हमारे गॉड है, पर एक्चुअल अगर भगवान को प्राप्ति करना है, किसी की सेवा करना है, तो इंसान की सेवा कीजिए। Even today all over Maharashtra, आते हैं अब अपने टॉपिक पर, ओके, सॉरी मैं अपनी स्टोरी में चला गया था। Even today all over Maharashtra we hear people proclaiming Gyanba Tukaram, the name of two great saints, Sant Dnyaneshwar is called Gyanba also. तो अभी भी लोग इनको जानते हैं, पहचानते हैं, इनकी प्रशंसा करते हैं।
संत ज्ञानेश्वर को ज्ञानबा के नाम से भी जानते हैं। So even today Tukaram Gatha is read in every household. आज भी लोगों के घर में, महाराष्ट्र में ज्यादातर लोगों के घर में तुकाराम की गाथा गाई जाती है। अब उसके बाद है हमारे आखिरी संत समर्थ रामदास। आइए उनके बारे में पढ़ते हैं। ये वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, एक घंटे का लगभग हो चुका है और इतना पढ़ना है। ओके, एक ही वीडियो में हम एक लेसन कंप्लीट कर रहे हैं, क्योंकि कई बार स्टूडेंट का बोलना ऐसा होता है कि सर हमें इसका नेक्स्ट पार्ट नहीं दिख रहा है, कहाँ गया, कैसे देखे, तो इसलिए हमने एक ही वीडियो में पूरा लेसन बनाया। आप इसे पार्ट पार्ट में देख सकते हैं। Samarth Ramdas, at the same time the hills and valley of Maharashtra were filled with echoes of Jai Jai रघुवीर समर्थ। समर्थ रामदास के समय सभी तरफ जो महाराष्ट्र की पहाड़ियां थी वहां पर एक ही आवाज इको होती थी, गूंजती थी, वो है जय जय गुरुवीर Samarth, glory to be great Rama. और ये कौन गाता था? रामदास, संत राम, समर्थ रामदास ये गाते थे। And invocations constantly on the lips of the great Sant Ramdas. Sant Ramdas के लिप्स पर, उनकी जबान पर एक ही गाना रहता था, जय जय रघुवीर समर्थ, जय जय रघुवीर समर्थ। So Ramdas was born at Jamb. Ramdas कहां पर पैदा हुए? जाम्ब में पैदा हुए, on the bank of the Godavari, मतलब गोदावरी नदी के किनारे एक गांव है जाम्ब, वहां पर वो पैदा हुए थे। और वो कहां पर है? मराठवाड़ा, हमारे महाराष्ट्र में मराठवाड़ा में है। His birthday falls on Ram Navami. Ram Navami के दिन ही वो पैदा हुए थे, इसलिए the day on which the great hero Rama was born. Ramnavami मतलब जिस दिन भगवान राम का जन्म हुआ था, रामनवमी के दिन, उसे जो जिस दिन भगवान राम का जन्म हुआ था उसको रामनवमी के नाम से जाने जा, जाना जाता है। और उसी दिन समर्थ रामदास पैदा हुए थे। उनका नाम था राणा, रामा, रा, नारायण। जो समर्थ रामदास है उनका असली नाम था Narayan. Was Narayan was his real name, but he preferred to call himself Ramdas. पर वो खुद को कहते थे कि मैं नारायण नहीं हूं, मैं रामदास हूं। रामदास मतलब होता है भगवान राम का दास, मतलब राम का भक्त। मैं भगवान राम नवमी मतलब राम नवमी के दिन, मतलब भगवान राम के जन्म के दिन मैं पैदा हुआ हूं, मैं भगवान राम का भक्त हूं, इसलिए मुझे नारायण ना कहते हुए रामदास कहिए, क्योंकि मैं राम का दास हूं। ओके, तो ऐसा वो लोगों से कहते थे, इसलिए खुद का नाम उन्होंने रामदास रख दिया था। ही सर्वेंट ऑफ रामा, वो राम, भगवान राम का वो कौन है? दास है, सर्वेंट है। So through his great book दास बोध, उनकी एक खुद की बुक थी। समर्थ रामदास, स्वामी समर्थ रामदास की एक खुद की बुक थी, उनके बुक का नाम था दास बोध। उन्होंने एक किताब लिखी थी, he taught man the way of good life. इन्होंने अपनी किताब में अच्छा जीवन कैसे दी जिए इसके बारे में लिखा था। थ्रू his मनाचे श्लोक, मतलब उनकी मन की बात, ओके, उनकी मन की बात वहां पर थी और उसे मनाचे श्लोक, okay, stanzas address to the mind, मतलब कि मन से जो बातें निकलती है वो सारी बातें उन्होंने उस किताब में लिखी थी। ओके, तो ये है Ramdas, Samarth Ramdas. Okay, he gave people lesson to good thought and good conduct. इन्होंने लोगों को क्या सिखाया? लेसन मतलब उन्होंने लोगों को क्या सिखाया? गुड थॉट, अच्छे विचार, अच्छी बातें, अच्छे विचार सिखा, अच्छी बातें सिखा, मतलब अच्छा सोचो और लोगों तक अच्छी बातें कंडक्ट करो, अच्छी बातें पहुंचाओ। To popularise the worship of strength he raise the temple of Hanuman the god of strength. लोगों में इच्छा शक्ति, शक्ति जगाने के लिए, लोगों में अच्छी शक्ति के लिए उन्होंने हर जगह हनुमान, भगवान हनुमान के मंदिर बनवाए। क्योंकि भगवान हनुमान कैसे, हन-, भगवान हनुमान को शक्ति के रूप में पूजा जाता है, तो भगवान हनुमान की लोग पूजा करेंगे और खुद को मजबूत समझेंगे, शक्तिवान समझेंगे, ओके, और अच्छी भलाई के लिए काम करेंगे। ये सोचकर उन्होंने हर गांव में जगह जगह पर हनुमान के मंदिर बनवाए, भगवान हनुमान के। He exhort, he exhorted people to strong and told them the power that raised in united people. उन्होंने लोगों को बताया कि जो ताकत एकता में है वो और कहीं नहीं। मतलब तुमने एक कहानी सुनी होगी बचपन में, <coughs> एक बीमार पिता अपने दो बेटे को बुलाते हैं, उन्हें कहते हैं, उन्हें एक एक लकड़ी देते हैं और बोलते हैं तोड़ो, तो अकेली लकड़ी वो आसानी से तोड़ देते हैं। बाद में उन्हें लकड़ियों का गट्ठर दिया जाता है और बोला जाता है कि अब इस लकड़ी को तोड़ दो। देखिए मैं कंटिन्यू <coughs> एक घंटे से बोल रहा हूं और बोलते बोलते मेरी आवाज बदल गई, सॉरी फॉर that. तो वो किसान अपने बच्चे को बुलाता है, एक एक लकड़ी देता है, वो एक एक लकड़ी आसानी से तोड़ देते हैं। फिर उन्हें बोलता है कि इस गट्ठर को, लकड़ी के गट्ठर को तोड़ के दिखाओ। लकड़ी का गट्ठर उनसे नहीं टूटता। फिर वो बताते हैं कि लकड़ी का गट्ठर मतलब एकता है। अगर आप सभी लोग मिलजुल कर रहेंगे तो आप पर कोई तोड़ नहीं सकेगा, आप पर कोई राज नहीं कर सकेगा, आप खुश रहेंगे। So united is a strength, एकता में ही शक्ति है, ये उन्होंने बताया था। Unity is a strength. He taught them to organise themselves and fight against injustice.
He thought them organise themselves. उन्होंने खुद, उन्होंने सोचा और बोला कि खुद जागो और खुद लड़ो इनजस्टिस की तरफ, मतलब जहां पर अन्याय हो रहे हैं अन्याय से लड़ो और आगे बढ़ो। This gave courage to people, इससे लोगों को करेज मतलब साहस, धाड़स, ओके, एक पावर मिलता था लोगों के अंदर, एक साहस निर्माण होता था। करेज यानी होता साहस निर्माण होता था, जिससे लोग अन्याय के प्रति लड़ते थे। The work of the sant brought about a great awakening among the people. Religion once again become a thing to be respect and a spirit of self reliance was born. तो वो लोगों को अ ग्रेट अवेकिंग, अवेकिंग मतलब जगाना, लोगों को जगाया उन्होंने। जगाना मतलब लोग सोए हुए थे और जगाया ऐसा नहीं है, लोगों के मन को जगाया, लोगों के में के दिमाग में अच्छी बातें उन्होंने भरी और इससे लोग खुद की रिस्पेक्ट समझने लगे, खुद का सेल्फ रिस्पेक्ट समझने लगे, खुद के लिए अच्छा काम करने लगे। सेल्फ रिलायंस वॉज बोर्न, लोगों में सेल्फ रिस्पेक्ट बोर्न हुआ, लोगों में सेल्फ रिस्पेक्ट पैदा हुआ। खुद के बारे में सोचना, दूसरों के बारे में सोचना, दूसरों का भला करना, ये बातें लोगों में जागृत हुई। किनकी मदद से? इन सभी संतों की मदद से जिनके बारे में हमने पढ़ा है। People regained their lost confidence. जब ये अच्छी अच्छी बातें लोग सुनते थे तो लोग जो अपना कॉन्फिडेंस उन्होंने खो दिया है वो उन्हें वापस आ जाता था। जैसे बोलते हैं ना, जब आप दौड़ लगा रहे होते हैं तो कोई एक बोलता है, जैसे आपका नाम रोहन है तो जोर से चिल्लाता है, Rohan Rohan you can do it, run fast. तो हमसे हमें एक कॉन्फिडेंस मिलता और हम और तेजी से दौड़ते और तेजी से दौड़ते। ऐसा कॉन्फिडेंस उनकी बातें सुनकर लोगों के मन में आता था और लोग जागरूक होकर अच्छा काम करते थे और अन्याय के प्रति लड़ते थे। This great awakening among the people brought about by sant, okay. और ये जो जागरूकता थी, अवेकिंग का मतलब है जागरूकता, इससे जो लोग जागे थे, इनमें ये जो जागरूकता थी लोगों में, ये संतों की मदद से ही आई थी। किसकी मदद से आई थी? संतों की मदद से। और यही बात हेल्प की, इसी बात ने हेल्प किया किसकी? शिवाजी महाराज की। So Shivaji is in his fight for Swaraj. और इन्हीं संतों की बातों से, संतों की प्रिज से, संतों के उपदेश से शिवाजी महाराज ने स्वराज का निर्माण किया और स्वराज के लिए फाइट की, स्वराज के लिए लड़ाई की। तो इन सभी संतों के बारे में जब शिवाजी महाराज ने सुना, शिवाजी महाराज ने जब इनके बारे में उन्होंने पढ़ा, तब वे अच्छे विचार उनके अंदर आए और हमारे महाराज या हमारे राजे, इन्होंने अच्छे विचार अपने अंदर लिए और देश का कल्याण करने की सोचा। और इसीलिए तो हम आज भी महाराज की जयंती, उनका जन्मदिन हम धूमधाम से मनाते हैं, उनकी पूजा करते हैं, उनका सम्मान करते हैं, उनकी बहुत इज्जत करते हैं, क्योंकि उन्होंने बहुत ग्रेट वर्क किया। और इसीलिए तो आज एक पूरी किताब, एक पूरी किताब उनके नाम से अगर आपके क्लास में है, वो क्यों है? क्योंकि उन्होंने बहुत महान काम किए। सो स्टूडेंट्स, एक बात मैं आपको बताना चाहूंगा इस लेसन के थ्रू कि अगर हम किसी के बारे में अच्छा पढ़ रहे हैं तो क्यों अच्छा पढ़ रहे हैं? क्योंकि उस व्यक्ति ने बहुत महान काम किया है। अगर आप भी चाहते हैं कि लोग आपको याद रखें, ओके, आप भी चाहते हैं कि आप भी अच्छे बने, तो उसके लिए हमारे अंदर अच्छे विचार होने चाहिए, अच्छी भावना होनी चाहिए, अच्छी हमारी सोच होनी चाहिए। गरीबी को बारे में सोचो, जो लोग पुअर है उनके बारे में सोचो, ओके, अगर आप जो कोई जरूरतमंद है उसके बारे में सोचो, लोगों का भला करो, जैसी आपकी जरूरत है वैसे उनकी भी जरूरत है, एक दूसरे की जरूरतों को पूरी पूरा करते हुए चलो, ओके। अगर किसी का भला नहीं कर सकते तो किसी का बुरा भी मत करो, सबके बारे में अच्छा सोचो। अगर आप जिस दिन से ये काम करने लगे, आप भी एक अच्छे इंसान बनेंगे और हो सकता है लोग भी आपको अच्छे कामों के लिए जाने। तो I hope that, देखिए हमने संतों के बारे में पढ़ा है, कोई संत ऐसे थे जो बहुत गरीब थे, कोई संत तो राजा महाराजा थे, फिर भी उन्होंने अपना राजपाट छोड़कर लोगों के प्रति भलाई का काम शुरू किया। ये क्यों किया? उनके ग्रेट वर्क थे। और ऐसे ही वर्क, इनका अगर पांच परसेंट भी काम हमने कर लिया, ओके, इन्होंने जो उपदेश दिए हैं उसमें से पांच परसेंट उपदेश भी अगर हमने यहां पर रख लिए ना, तो हम एक अच्छे इंसान कहलाएंगे। पढ़े लिखे इंसान और अच्छे इंसान दोनों में बहुत फर्क है मेरे स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूं। अगर एक इंसान डॉक्टर है, इंजीनियर है, कलेक्टर है, कोई बहुत बड़ी पद पर है, पर वो अपने माँ-बाप की सेवा नहीं करता, तो उसके पढ़ाई की कोई वैल्यू नहीं है। समझ में आ रहा है हम क्या बता रहे हैं आपको? समझ में आ रहा है? अगर आप कितने भी बड़े पढ़े लिखे हो जाओ, पर अगर आप अपने पेरेंट्स की हेल्प नहीं करते, क्योंकि जब हम बच्चे होते हैं तब हमारे पेरेंट्स हमारी सेवा करते हैं, जब हम बड़े हो जाते हैं हमारे पेरेंट्स बूढ़े हो जाते हैं, उनकी देखभाल करना हमारा कर्तव्य है।
ओके, तो आप अच्छे तब बनेंगे जब आप बच्चे और बूढ़े दोनों के बारे में अच्छा सोचेंगे, अच्छी बातें, अच्छी भावना अपने मन में रखेंगे। तो ये हमें करना है। आप चाहे कितने भी बड़े इंसान बन जाए, मैं चाहूँगा कि आप बहुत बड़े इंसान हो, बहुत तरक्की करो, अच्छे इंसान बनो, पर अच्छे इंसान बनने के साथ-साथ अच्छी बातें, अपने कर्तव्य, अपनी ड्यूटीज को नहीं भूलना। जिस दिन आप ड्यूटी को भूल गए, आप कितने भी बड़े इंसान बन जाओ, आप अच्छे इंसान नहीं बन सकते। और जिस दिन आपने अपने कर्तव्य और अपनी ड्यूटी को याद रखा, आप छोटे भी रहोगे ना तो भी आप अच्छे कहलाओगे। तो बी अ गुड मैन, एक अच्छा इंसान बनने की कोशिश करो। So students, I hope that ये लेसन काफी लंबा हो चुका है, पर जरूर आपको जरूर जरूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, और अगर मेरे वीडियोस आपको बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं तो इन वीडियोस को स्प्रेड कर दीजिए, फैला दीजिए, सभी तरफ अपने फ्रेंड्स तक शेयर ज़रूर कीजिए। क्योंकि अगर आप जितने हमारे वीडियोस को शेयर करेंगे तो हमें लगेगा ना कि हमारे वीडियोस बहुत सारे स्टूडेंट्स देख रहे हैं, तो हमें पता चलेगा कि हमारे स्टूडेंट्स अगर लोग दे-, हमारे वीडियोस को अगर देख रहे हैं तो हमें अंदर से मोटिवेशन मिलेगा कि हम और आपके लिए अच्छे-अच्छे वीडियोस बनाएं। So students, I hope that आप ऐसा जरूर करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में जिसमें हम पढ़ेंगे lesson number 3। Till then, bye bye.